मेरे चैनल Shaina's Kitchen को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी ज़रूर दबाइए ताकि मेरी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। अस्सलामुअलैकुम friends, welcome to my channel. Friends, मैं आज आपके साथ में मटन कोरमे की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा। चलिए देख लेते हैं मैंने इसे कैसे बनाया है। यहाँ पे मैंने एक कुकर में दो सर्विंग स्पून के बराबर ऑयल को गर्म करने के लिए रखा हुआ है। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज़ की अनियन को फाइनली स्लाइसेस में कट करके इसमें ऐड कर दिया है। अब मैं इसे लगातार चलाते हुए भून लूँगी जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन कलर की नहीं हो जाती है। ये देखिए, मैं इसे लगातार चलाते हुए भून रही हूँ। लीजिए, हमारी प्याज अब गोल्डन ब्राउन कलर की हो चुकी है। मैं इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी बाहर। ये लीजिए, मैंने अनियन को बाहर निकाल लिया है। अब मैं इसी ऑयल में मटन ऐड कर दूँगी। 800 ग्राम के करीब मैंने मटन को वॉश करके इसमें ऐड कर लिया है। देखिए, सारा मैंने मटन इसमें ऐड कर लिया है। ये चार छोटी इलायची ले ली हैं, थोड़ी सी मैंने जावित्री ले ली है, कुछ मैंने दालचीनी के टुकड़े ले लिए हैं, दो बड़ी इलायची के मैंने सीड्स निकाल के ले लिए हैं, हाफ़ टी स्पून के करीब मैंने काली मिर्चें ले ली हैं, सात से आठ मैंने लौंगे इसमें ऐड कर दिए हैं। ये देखिए, दो बे लीफ भी मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। एक टेबल स्पून के करीब मैंने इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड कर दिया है। देखिए, ये लीजिए, डेढ़ टीस्पून मैंने सॉल्ट ले लिया है, वन टेबल स्पून मैंने रेड चिली पाउडर ले लिया है, टू टेबल स्पून मैंने धनिया पाउडर ले लिया है, वन फोर टी स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने हल्दी पाउडर ले लिया है। अगर आप चाहें तो हल्दी को टोटली स्किप कर सकते हैं। इसे मैं कलर के लिए ऐड कर रही हूँ। 200 ग्राम के करीब मैंने दही ले ली है, इसे भी मैंने इसमें ऐड कर लिया है। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी मैं अब। ये देखिए, ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मैं इसमें एक कप के करीब पानी ऐड कर रही हूँ। इसे मिक्स कर लूँगी। अब मैं इसकी लीड को कवर करके मीडियम टू हाई फ्लेम पे चार से पाँच विसल लगा लूँगी इसमें। ये देखिए, इसमें प्रेशर आ रहे हैं। लीजिए, चार से पाँच प्रेशर लगाने के बाद मैंने इसकी लीड को ओपन कर लिया है। देखिए, गैस का फ्लेम मैंने हाई कर दिया है। अब हाई फ्लेम पे मैं इसकी बुनाई कर लूँगी। देखिए, मैं इसे चलाते हुए भूनूंगी अब।
अब मैंने यहाँ पे दो टेबल स्पून भर के नारियल का बुरादा ऐड कर दिया है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसे नहीं भी डाल सकते हैं। लीजिए, इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। अब मैंने जो अनियन को गोल्डन ब्राउन करके बाहर निकाला था, उसको मैंने क्रश करके इसमें ऐड कर लिया है। लीजिए, हमारा अच्छा मसाला अच्छे से भुन चुका है। इस मसाले में से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। ये देखिए, कितना अच्छा मसाला ये भुना है। लीजिए, अब मैं इसमें एक तिहाई कप के करीब पानी ऐड कर रही हूँ। इसे मिक्स कर लेंगे। मैं फिर से कुकर की लीड को लगा के इसमें एक प्रेशर लगा लूँगी। अगर आप इसमें प्रेशर ना लगाना चाहें तो आप इसे 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकने दें। इसकी लीड को ऊपर से कवर करके। देखिए, एक प्रेशर लगाने के बाद मैंने इसे ओपन कर लिया है। लीजिए, मटन हमारा बिल्कुल अच्छे से गल चुका है। एक चौथाई टीस्पून मैंने इसमें गरम मसाला ऐड कर दिया है। यहाँ पे मैंने एक टीस्पून फुल भर के केवड़ा वाटर ऐड कर लिया है। अगर आपके पास केवड़ा एसेंस है तो दो तीन ड्रॉप आप इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। अब मैं इसकी लीड को ऊपर से कवर करके दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पे दम पे पकने दूँगी। उसके बाद मैं आपको डिश आउट करके दिखाऊँगी। ये लीजिए, तैयार है हमारा टेस्टी सा mutton korma. अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए मैं मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।